नमस्कार, jara hatke Hindi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। यदि आपका पर्स हमेशा खाली बना रहता है तो कहीं आप अपने पर्स का रंग गलत तो नहीं चुन रहे? यदि आप अपने पर्स का रंग गलत चुन रहे हैं तो आपका पर्स हमेशा खाली रहे। आप अपने लकी नंबर के हिसाब से अपने पर्स का रंग जरूर चुनिए। यदि आप अपने लकी नंबर के हिसाब से अपने पर्स को नहीं रखते तो आपका पर्स हमेशा खाली बना रह सकता है और आपको पैसे की दिक्कत हमेशा आ सकती है। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप अपने लकी नंबर के हिसाब से आपको कौन से रंग का पर्स अपनी जेब में रखना चाहिए। पूरी दुनिया में भविष्य को जानने के लिए कई विधाओं का उपयोग किया जाता है। उसी क्रम में numerology यानी कि अंक ज्योतिष भी एक है। अंक ज्योतिषों के अनुसार ये विधा हर व्यक्ति के जीवन को प्रभावित करती है। अंक ज्योतिष के माध्यम से भविष्य में होने वाली घटनाओं के बारे में अनुमान लगाया जा सकता है। Numerology के अनुसार हर व्यक्ति का एक लकी नंबर होता है और जो उसे डेट ऑफ बर्थ से जुड़ा होता है। उस लकी नंबर के अनुसार कुछ बातों का ध्यान रखा जाए तो उसके अनुसार उपाय किए जाए तो फायदा जरूर होता है। अंक ज्योतिष के अनुसार हर नंबर से जुड़ा एक लकी कलर भी होता है। उसी लकी कलर का पर्स यदि जेब में रखा जाए तो इससे कई सारे फायदे हो सकते हैं। स्त्री हो या फिर पुरुष हो, दोनों ये उपाय कर सकते हैं। आइए जानते हैं अपने लकी नंबर के अनुसार किस रंग का पर्स आपको अपनी जेब में रखना चाहिए। सबसे पहले आपको बताते हैं कि आप अपना लकी नंबर कैसे पता करें। यदि आपकी जन्म की तारीख एक से नौ के बीच है तो यही आपका मूलांक यानी कि लकी नंबर होगा। और यदि आपकी जन्म की तारीख दस से लेकर इकतीस के बीच है तो इन दोनों अंकों का जोड़ आपका लकी नंबर होगा। जैसे यदि आपकी जन्म की तारीख तेईस है तो आपका लकी नंबर दो जमा तीन पाँच होगा। आइए अब जान लेते हैं सभी नौ लकी नंबर के बारे में। आपको कौन सा रंग का पर्स अपनी जेब में रखना चाहिए। लकी नंबर एक की बात करते हैं। जिन लोगों का लकी नंबर एक है वे लाल रंग का पर्स अपनी जेब में रखें। साथ ही गुड लक बढ़ाने के लिए उसमें एक तांबे का सिक्का भी हमेशा अपने पर्स में रखें। ऐसा करने से आपका पर्स हमेशा भरा रहेगा। दूसरा है लकी नंबर दो के लिए। जिन लोगों का लकी नंबर दो है वे लोग अपनी जेब में सफ़ेद रंग का पर्स रखें। यह उनके लिए किस्मत चमकाने वाला रहेगा और अधिक शुभ फल पाने के लिए इसमें आप एक चांदी का सिक्का रख सकते हैं। लकी नंबर तीन, जिन लोगों का लकी नंबर तीन है वे पीले या फिर मेहंदी कलर के पर्स अपनी जेब में रख सकते हैं। ये लकी चार्म के रूप में लोगों को एक गोल्डन फाइल का तिकोना टुकड़ा भी आप अपने पर्स में रख सकते हैं। दोस्तों, लकी नंबर चार, इनके लिए आसमानी रंग सबसे ज़्यादा शुभ रहेगा। धन लाभ के लिए ये लोग अपने पर्स में हरे कलर का रूमाल या छोटा सा कपड़ा रख सकते हैं। ऐसा करने से आपको धन में लाभ होगा। लकी नंबर पाँच, यदि आप अपना गुड लक बढ़ाना चाहते हैं तो आपको हरे रंग का पर्स अपने साथ में रखना चाहिए और पर्स में मनी प्लांट का एक पत्ता भी रखें तो यह और ज़्यादा शुभ होगा। लकी नंबर छः, जिन लोगों का लकी नंबर छः है वे अपनी जेब में एक सफ़ेद रंग का पर्स रख सकते हैं। पर्स में एक पीतल का सिक्का भी लकी चार्म के रूप में रखें। लकी नंबर सात, इन लोगों के लिए मल्टी कलर का पर्स रखना फ़ायदेमंद रहेगा। साथ ही पर्स में चांदी की मछली रखें, इससे इन्हें अधिक फ़ायदा हो सकता है। लकी नंबर आठ, जिन लोगों का लकी नंबर आठ है वे लोग ब्लू यानी नीले रंग का पर्स अपने नीले रंग का पर्स अपनी जेब में रखें। ऐसा करने से उनका जो बैड लक है यानी दुर्भाग्य वे दूर हो जाता है। ये लोग अपने पर्स में एक नीला रूमाल या नीले कपड़े का टुकड़ा भी रख सकते हैं। अब जान लेते हैं लकी नंबर नौ के बारे में। ये लोग अपनी पॉकेट में ऑरेंज यानी कि संतरी कलर का पर्स रखें। गुड लक के लिए अपने पर्स में एक पीतल का सिक्का भी आप रख सकते हैं। ऐसा करने से आपका पर्स हमेशा भरा रहेगा। तो आज हमने जाना कि सभी नौ मूलांक के लोगों को कौन कौन से रंग का पर्स अपनी जेब में रखना चाहिए। आप एक बार इन उपायों को ज़रूर करके देखें, अपना पर्स एक बार बदल के देखें। आप देखेंगे कि आपका पर्स हमेशा भरा रहेगा, आपके पर्स कभी भी खाली नहीं होगा। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्त के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।